शिव बाबा याद है ना?
ओम शांति। सुनते हैं आज 11 सितंबर 71 के अव्यक्त मधुर महावाक्य। आज की Avyakt Vani का टाइटल है डबल रिफाइन स्टेज। आज की मुरली में बाबा ने इंचार्ज की क्या परिभाषा है, फिर प्यारे बाबा ने तीन प्रकार से पास होने का क्या अर्थ है, साथ साथ बाबा ने भक्तों में संस्कार कैसे भरेंगे और संपूर्ण वफादार का मुख्य गुण क्या है। तो आइए सुनते हैं आज बाबा से, बाप दादा से 11 सितंबर 71 की मुरली डबल रिफाइन स्टेज। आज बोलना है क्या व देखना है? क्या देखना ही बोलना नहीं है। ऐसा अनुभव है कि जो कुछ बोलना है वह मुंह से ना बोल, नैनों से बोले। ऐसे हो सकता है, ऐसे होता भी है। आज ये master knowledgeful, powerful, successful, serviceable की सभा है, तो क्या नैनों से नहीं जान सकेंगे? अपने मन की भावना व बुद्धि के संकल्पों को नैनों से प्रकट नहीं कर सकते क्या? यह भी तो पढ़ाई का पाठ है। तो बताओ आज बाप दादा क्या बोलना चाहते हैं? हाँ, बाबा जो बोलना चाहते हैं वो भी बता देना। कितनी ऊंची स्टेज है। <laughs> Avyakt murli बाबा जब चलाते तो वो भी जज कर जाना कि आज बाबा क्या देना चाहते हैं। जानते हो ना, मास्टर नॉलेजफुल हो ना, तो यह पाठ जब पढ़ चुके तो इसी पाठ का पेपर देने के लिए तैयार हो। महावीर तो हो ही, यह महावीरों का ग्रुप है ना। औरों की, अब बड़े ध्यान से सुनना, किसे कहते हैं इंचार्ज, औरों की बैटरी को चार्ज करने वाले ही इंचार्ज हैं। औरों की बैटरी चार्ज कर देना। बाप दादा तो देख रहे हैं कि ये सभी नंबरवार पास हुए ग्रुप हैं। कई बातों को, कई अनुभवों को देखते पास करते करते पास नहीं हो गए हो।
तीन प्रकार के पास हैं, तो इन तीनों प्रकार के पास शब्द में पास होना है। एक होता है कोई बात व रास्ते को पास करना, एक होता है पढ़ाई में पास होना, और नजदीक को भी पास कहते हैं, नजदीक अर्थात समीप रत्न। हाँ, बाबा ने तीन अर्थ बताए। हम्म, पास्ट इज पास्ट, एक पढ़ाई को पास, तीसरा नजदीक पास। तो बाबा ने कहा तो तीनों प्रकार के पास शब्द में पास हो। त्रिशूल का तिलक अर्थात तीनों ही प्रकार के पास शब्द में पास। हम्म, यह तिलक नहीं दिखाई देता है। इस ग्रुप के मस्तक पर यह त्रिशूल का तिलक आप लोगों को दिखाई देता है। बाप दादा को आज की सभा क्या दिखाई दे रही है यह जानती हो? अपना साक्षात्कार तो होता ही है ना। अभी अभी का अपना साक्षात्कार हो रहा है। हम्म, तो दादी को बाबा कह रहे देखो यह है साक्षात्कार मूर्त, दादी को कह रहे बाबा, और आप हो साक्षी। दादी और दीदी की जोड़ी थी ना, दीदी मनमोहिनी को कह रहे आप साक्षी हो और दादी साक्षात्कार मूर्त। ये दादी माइक है और आप दीदी माइट हो। ऐसे यह माइट देती है, वह माइक बोलता है। <laughs> बाप दादा को क्या साक्षात्कार हो रहा है? क्यों अभी डबल ताज नहीं है क्या? हम्म? अगर डबल क्राउन धारण नहीं करेंगे तो भविष्य में भी डबल क्राउन तो मिल ही नहीं सकता। तो आज डबल ताजधारी, तिलकधारी, तख्त नशीन राज ऋषि दरबार देख रहे हैं। भविष्य की दरबार तो इस दरबार के आगे फीकी लगती है। अगर अभी अभी अपना सत्संगम युगी ताज, तिलक और तख्त नशीन पुरुषोत्तम मर्यादा संपन्न स्वरूप देखो और साथ साथ अपना भविष्य स्वरूप भी देखो, तो दोनों से कौन सा रूप स्पष्ट, आकर्षण मूर्त, अलौकिक, दिव्य व रूहानी देखने में आएगा, अभी का व भविष्य का? तो अपने स्वरूपों का सदा साक्षात्कार करते और कराते रहते हो कि अभी पर्दे के अंदर तैयार हो रहे हो? हम्म।
स्टेज पर नहीं आए हो। वर्तमान समय स्टेज पर किस रूप में रहते हो? अभी अभी की अपनी स्टेज को कहाँ तक समझते हो? एक है फाइनल स्टेज, तो फाइनल है, फाइन है, रिफाइन है। आजकल मालूम है कि रिफाइन भी डबल रिफाइन होता है, तो अभी रिफाइन है, डबल रिफाइन होना है व रिफाइन होना है। एक बार का रिफाइन तो पूरा हो गया ना, अभी डबल रिफाइन होने आए हो। <laughs> फाइनल की डेट कौन सी है? अगर पहले से नहीं होगी तो आप लोगों के भक्त और प्रजा आपके संपूर्ण स्वरूपों का साक्षात्कार कैसे करेंगे? फिर नहीं तो आपके चित्र भी टेढ़े बांके बनाएँगे। अगर आपके संपूर्णता का फाइनल स्टेज का साक्षात्कार नहीं करेंगे तो चित्र क्या बनाएँगे? <laughs> बाबा कहते हैं आपका साक्षात्कार होना चाहिए, चित्र भी रिफाइन नहीं बनाएँगे। तो पहले से ही अपना संपूर्ण साक्षात्कार कराना है। अभी आपके भक्तों में गुणगान करने के संस्कार भरेंगे तो द्वापर युग में उतरते ही आपके चित्रों के आगे गुणगान करेंगे। सब आत्माओं में सर्व रीति रस्म के संस्कार तो अभी से ही भरने हैं ना, भरने का समय है, फिर है प्रैक्टिकल करने का समय। जैसे जैसे आप आत्मा में सारे कल्प के पूज्य और पुजारीपन के दोनों ही संस्कार अभी भर रहे हैं, जितना पूज्य बनेंगे उसी प्रमाण पुजारीपन की स्टेज भी ऑटोमेटिकली बनती जाएगी। तो जैसे आप आत्माओं में सारे कल्प के संस्कार भरते हैं, वैसे ही आपके भक्तों में भी अभी ही संस्कार भरेंगे। तो जैसे आपका स्वरूप होगा वैसे ही संस्कार भरेंगे। फाइनल स्टेज बनाओ तो अब भी फाइन ना पड़े तो डबल रिफाइन हो जाएँगे, तो उनको फाइन नहीं पड़ेगा। समझा? जो जो डबल रिफाइन हो जाएँगे उनको फाइन नहीं पड़ेगा। फाइनल वाले का कोई फाइल नहीं रह जाता। हाँ, जिसकी फाइनल स्टेज आ गई फिर कोई फाइल नहीं रह जाता, ना ही उसको फाइन भरना पड़ेगा। इसलिए जो भी कुछ फाइल रहा हुआ है उसको ख़त्म करो, चेक करो क्या क्या रहा हुआ है। हाँ, अगर महावीरों को भी फाइन भरना पड़े तो महावीर ही क्या फिर?
हम्म? इसलिए सुनाया कि आज बोलना नहीं है, इशारे से ही समझाने वाले हैं। <laughs> हम्म? यह तो ताज तख्त नशीन ग्रुप है ना, तो वह सुनने में कैसे समझेंगे? अगर अभी भी कहने से करेंगे तो कहने से करने वाले तो मनुष्य होते हैं। <laughs> हाँ, बाबा कहते हैं आप पे करे सो देवता। आप लोग तो देवताओं से भी श्रेष्ठ हो ना। ब्राह्मण कहो व फरिश्ते कहो, फरिश्ते इशारे से समझते हैं, फर्श निवासी कहने से समझते हैं। हम्म? फरिश्ते जो हैं वो इशारे से और फर्श निवासी वो कहने से। तो फर्श निवासी कहने से समझते हैं। अच्छा, बाप दादा इस ग्रुप को सारे विश्व के सामने क्या समझते हैं? जो हो वही बताना है ना। यह तो सारी सृष्टि को शरणागत करने वाली है ना, ना कि होने वाली। बाप दादा के सामने भी शरणागत होने वाली नहीं है, बाप को सर्वेंट बनाने वाले। वाह, <laughs> बाबा कहते हैं ना मैं मोस्ट ओबीडिएंट सर्वेंट हूँ। <laughs> तो शरणागत हुई व शरणागत करने वाले हुए। सारी सृष्टि में जो भी महिमा करने योग्य शब्द हैं वह सभी हो। आज बाप दादा संपूर्ण रूप देख रहे हैं। सदा फरमान वरदार उसको कहते हैं जो एक संकल्प भी बगैर फरमा के ना करे। यह ग्रुप तो इसमें पास है ना। सदैव अपने को फरमान वरदार के स्वरूप में स्थित कर फिर कोई संकल्प करो। ऐसे जो संपूर्ण फरमान वरदार हैं वही संपूर्ण वफादार भी होते हैं। यह ग्रुप तो संपूर्णता के समीप है ना। संपूर्ण वफादारी किसको कहते हैं? वफादार का मुख्य गुण क्या होता है? उनका मुख्य गुण होता है क्या? अब सुनिए, वफादार का अर्थ समझिए। बाबा ने कहा वफादार का मुख्य गुण क्या होता है? उनका मुख्य गुण होता है जो अपनी भले जान चली जाए लेकिन हर वस्तु की संभाल करेंगे, तो कोई भी चीज व्यर्थ नुकसान नहीं करेंगे। हाँ, ये है वफादार का गुण। अगर संकल्प, समय, शब्द और कर्म इन चारों में से कोई को भी व्यर्थ गवाते हो वह नुकसान के खाते में जाता है तो उसको क्या संपूर्ण वफादार कहेंगे?
क्योंकि जब से जन्म लिया अर्थात फरमान वरदार आज्ञाकारी बने, ईमानदार बने हैं। एक छोटे से पैसे में भी ईमानदार होता है। तो जब से जन्म लिया तब से मन अर्थात संकल्प, समय, कर्म जो भी करेंगे वह बाप के ईश्वरीय सेवा अर्थ करेंगे। ये प्रतिज्ञा की सर्व समर्पण हुए हो तो यह सभी बाप के ईश्वरीय सेवा अर्थ हो गई ना। अगर ईश्वरीय सेवा की बजाय कहाँ संकल्प व समय व तन द्वारा व्यर्थ कार्य होता है तो उनको क्या कहेंगे? उनको संपूर्ण वफादार कहेंगे? यह नहीं समझना एक व एक सेक, एक सेकंड की तो बड़ी बड़ी बात है क्या? अगर एक नए पैसे की भी वफादारी नहीं तो उसको संपूर्ण वफादार नहीं कहेंगे। हम्म, यह ग्रुप तो संपूर्ण फरमान वरदार, संपूर्ण वफादार है ना। तो ऐसे संपूर्ण वफादार, फरमान वरदार, ईमानदार, आज्ञाकारी ग्रुप को क्या कहेंगे? नमस्ते। वाह, नमस्ते के बाद फिर क्या होता है? हा? बाप तो संपूर्ण आज्ञाकारी, एक दो को देख हर्षित हो रहे हैं ना। संगम युग के दरबार का यह श्रृंगार है। अच्छा।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।